गुड मॉर्निंग चिल्ड्रेन बच्चों, कल हमने पाठ चार घटा घिरी झूम के नामक कविता की प्रथम बारह पंक्तियों का काव्य पाठ किया था और उसका अर्थ समझा था। आज हम इसी कविता को पूरा करेंगे। तो बच्चों, पहले पूरी कविता का काव्य पाठ करते हैं, फिर मैं आपको उसका अर्थ समझाती हूँ। आई है पर्वत के शिखरों को चूम के, घटा घिरी झूम के। पर्वत माने पहाड़, शिखर माने चोटी। तो घटा जो है वो कहाँ से आई है? ऊँचे पर्वतों के शिखरों को चूमकर अर्थात छूकर आई है। बादल जब पर्वत से टकराते हैं तो पानी के रूप में, बरसात के रूप में हमें वापस मिल जाते हैं। इसी भाव को प्रकट किया है कवि ने इन पंक्तियों में। बादल के पंखों पर इसका अधिकार है, बिजली की चमक से इसको तो प्यार है, हवा और बूंदों की इस पर भरमार है। बादल के पंखों पर घटाओं का अधिकार है, अर्थात घटाएँ जहाँ चाहती हैं बादलों को अपने साथ ले जाती हैं, पूरे आकाश में फैलाकर बरसात करवा देती हैं। और जब बरसात होती है तो हम बिजली की चमक देख सकते हैं और उसकी आवाज़ सुन सकते हैं। इसीलिए कहा गया है कि बिजली की चमक से इसको तो प्यार है, हवा और बूंदों की इस पर भरमार है। जब बरसात होती है तो हवाएँ भी चलती हैं और पानी की बूंदें भी ज़मीन पर पड़ती हैं, तभी तो बरसात होती है ना बेटा। साथी हैं ये सब इस भोली मासूम के, घटा घिरी झूम के। ये सब घटाओं के साथी हैं। जब घटाएं घिरती हैं तभी हमें बादल, बिजली, हवा और पानी की बूंदें मिलती हैं। तो ये सब घटाओं के साथी हैं। गलियों बाज़ारों में इसका ही शोर है। जब बरसात होती है तो बरसात होने की आवाज़ चारों तरफ सुनाई देती है। धूमधाम तड़क भड़क गर्जन घनघोर है। जब बरसात होती है उस समय बिजली की तड़क भड़क दिखाई देती है और बादल के गरजने की ज़ोरदार आवाज़ होती है।
इसके ही स्वागत में नाच रहा मोर है। जब बरसात आती है तो मोर बहुत खुश हो जाता है और अपने पंख फैलाकर नाचने लगता है। नदियों तालाबों में आई है घूम के, घटा घिरी झूम के। जब बरसात होती है तो पानी नदियों में चला जाता है, तालाबों में चला जाता है, इसीलिए नदियों तालाबों में आई है घूम के, घटा घिरी झूम के। हवा चली सिहर रही पेड़ों की डालियाँ। जब बरसात होती है तब तेज़ हवा चलती है जिससे पेड़ों की डालियाँ डर जाती हैं और उनसे भी आवाज़ें आने लगती हैं एक दूसरे के साथ पत्तों के टकराने की। पीपल के पत्ते भी बजा रहे तालियाँ। जो पत्ते, पीपल के पत्ते और बाकी पेड़ों के पत्ते आपस में हिलते हैं, एक दूसरे से टकराते हैं तो उनसे ऐसी आवाज़ आती है मानो वे सब खुश होकर तालियां बजा रहे हैं। बूंदों में पल रही ढेरों खुशहालियाँ। जब बरसात आती है तो हम सब बहुत खुश हो जाते हैं क्योंकि बरसात बहुत गर्मी के बाद में हमें मिलती है। गर्मी से हम सब बेहाल हो जाते हैं तो जब बरसात आती है तो हम सब खुश हो जाते हैं। क्या कहने इसकी, इस मस्ती के धूम के, घटा घिरी झूम के। बरसात की मस्ती के क्या कहने, घटा घिर के आती है, चारों तरफ बरसात होती है, धरती पर पानी पड़ता है, सब खुश हो जाते हैं। इसीलिए कवि जो कहते हैं कि इस मस्त, क्या कहने इसकी मस्ती के धूम के, घटा घिरी झूम के। बच्चों, बहुत सुंदर थी ना कविता। इस कविता के कवि हैं श्री योगेंद्र दत्त शर्मा। बच्चों, इस कविता को आप अच्छे ढंग से पढ़िए और याद कीजिए।